जैभीम नम्मबुद्धाय विश्व के सभी मेरे साथियों को राजरतन अमबेटकर की ओर से जैभीम नम्मबुद्धाय आज मैं आप सभी लोगों को डॉक्टर बाबासाब अमबेटकरजी के परिवार का एक सदस्य होने के नाते एक अपील करना चाहता हूं यह अपील करने से पहले मैं आप लोगों को बाबासाब अमबेटकरजी की एक बात बताना चाहता हूं बाबासाब अमबेटकरजी ने महार के चवधार तालाब का अंदुलन किया उस अंदुलन का दूसरा भाग 25 डिसेंबर 1927 को जब बाबासाब इसको पूरा करने के लिए तब वहाँ पर अंग्रेज पूलिस अधिकारी ने बाबासाब अमबेटकरजी से एक मुराकात मांगी और बाबासाब अमबेटकरजी से मिलने के बाद इस अंग्रेज अधिकारी ने कहा कि बाबासाब आपके इस आंदुलन की खिलाफ और महार के चवधार तालाब को लेक इसलिए वहाँ पर stay order लेकर आया है हम आपके खिलाफ नहीं है आपके हक और अधिकार के खिलाफ नहीं है लेकिन आज अगर आप उस तालाप पर जाते हो उस कानून का भंग होता है तो मजबूरन मुझे आपको और आपके सभी साथियों को arrest करनी होगी बाबा साथ के साथी खड़े थे बाबा साथियों ने कहा बले हमको arrest कर लिया जाए लेकिन हम तालाप पर ज़रूर जाएंगे लेकिन बाबा साथ नहीं किया बाबा साथ अंबेड कर जी ने देखा कि यहां की ब्रहमनी वेवस्ता बाबा साथ अंबेड कर जी का आंदोलन जिस ब्रहमनी वेवस्ता के खिलाफ है उस ब्रहमनी वेवस्ता के खिलाफ का ये आंदोलन अब वो न्याय वेवस्ता के साथ करवाना चाते थी इसलिए बाबा साब अंबेटकर जी ने उस आंदोलन को स्तगीत किया, बाबा साब महाण के चवदार तलाब पर नहीं गए, लेकिन बाबा साब अंबेटकर जी का जो आंदोलन धवव स्तगीत नहीं हुआ, महाण के चवदार तलाब पर जाने का निर्ने बाबा साब ने वहा भारास्ट्र में हम लोगों के उपर आ गया है। दिक्कत ये है कि ये निर्ने लेने के लिए बाबा साथ नहीं है। लेकिन बाबा साथ की एक बात मुझे हमेशा याद आती है कि जो अपने इत्यास भूल जाते हों कभी इत्यास बना नहीं पाते है। ये हमारा इतियास है। बाबा सब अमबेट करजी ने योग्य निर्णे योग्य समय पर लिया है। और इसलिए मैं ये बाबा सब अमबेट करजी के परिवार का एक हिस्सा होने के नाते मैं आप सभी लोगों से यही गुजारिश करनी के लिए आया हूं। 14 एप्रिल 2020 को बाबा सब अंबेट करजी की जहनती आ रही है। जहनती मनाने के लिए हम लोगों को किसी के नियोते की जुरुत नहीं पड़ती। पूरे देश विदेशों में बाबा सब अंबेट करजी की जहनती मनाई जाती है। लेकिन इस साल 14 एप्रिल का जो दिन है ये लॉक्डाउन में उस लॉक्डाउन की पिरेडव का हिस्सा है। इस दिन सेक्शन 144 पूरी देश भर में लागू है भारत भर में लागू हम लोग बाबा साब अंबेटकर जी के अनुयाई है। और इसलिए मैं आप लोगों को बाबा साब अंबेटकर जी के परिवार का एक सदस्य होने के नाते आप सभी लोगों को ये गुजारिश करने के लिए आया हूँ। दोल ताशे ना बजाए। क्यूंकि इस देश की न्याय वेवस्ता इसने सेक्शन 144 लगाया हुआ है। अगर आप लोग रास्तों के उपर आते हो तो आप लोगों को एरेस्ट करने के लिए इस देश की सरकारे इस महाराश्य की सरकारे ये कोशिश में लगे हुए है। कि कब आप लोग परतिक्रिया देते हो, कब आप लोग सरकों पर आते हो और यही वो वेवस्ता होगी इनका मीडिया, इनके पुलिस, इनकी न्याय वेवस्ता ये आप लोगों को इस देश में देश-द्रोही करार देंगे। यह हम लोग अपने अपने घरों में बैठ कर मनाएं, बाबा सब अंबेड करची की किताबे पड़े, बाबा सब अंबेड करची की जीवनी के उपर, उनकी बातों को पड़े, उनका इतियास जाने, लेकिन सडकों पर आने के लिए आप लोग इस साल टालिए, और जैसे ही जैसे ही यह लोग डाउन का पिरेड खतम होता है, हमारे लिए बाबा सब अंबेड करची की जीवनी की जीवनी करची सिर्फ 14 तारिक तक सिमिक नहीं होती, महराश्रों में मैंने देखा है, भारत में मैंने देखा है, जब तक बारिश शुरू नहीं हो जाती, तब तक अगर अच्छी लगी, तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेर करें, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, धन्यवाद